जानकिर चांपा जिले के डबराधाना शेत्र के ग्राम पंचायत कोमो में गरी परिवार का आशियाना गाउं के दबंगों ने उजार दिया पीड़ित पक्ष बंशिदास महंत के रिपोर्ट पर डबराधाने में दबंगों के खिलाफ अपराद दर्ज हुआ है जानकिर चांपा जिले के अंतिम छोर में बसे डबराध लोग के ग्राम पंचायत कोमो में बंशिदास महंत का परिवार पिछले कई वर्षों से सरपन्च द्वारा दिये गए पट्टे के आधार पर आबादी जमीन पर कच्चे के आवास में निवास कर रहा था बंशिदास महंत का कहना है कि यह जमीन उनके पुर्वजों को मिली थी पहले यह जमीन पर मिट्टी का मकान हुआ करता था जो अत्यंत जरजर हो चुका था जिसे बंशिदास महंत ने पक्के एट से बनवाने का प्रयास किया तो गाउं के ही दबंग लोगों ने उसे यह कहकर कह दिया कि यह तुम्हारी जमीन नहीं है और उस पर तहसिल डब्रा में मुकदमा कायम कर दिया पीडित परिवार के लोगों ने डब्रा थाना पहुँच कर घर तोड़ने वालों के खिलाब शिकायत दर्ज करवाई है तथा न्याय की गुहार लगाई है जिस पर थाना प्रभारी डब्रा ने आरोपियों के विरद अपराद पंजीबत कर विवेचना में लिया है तो फेन गाउं के दबांग होगा मने के ती क्या के एक अठा हो के तोड़ फोड़ दीन वो कर बाद में थाना में रिपोर्ट करें हो कल तो एकल ले मुला सकता कारवही कुछ होना चीह मैं चहाथ हूं गरीब आद्मीं में खुल पसिन कमाई में बना रहे हैं मैं और पूरा परिवार नों तस्क्राह हो गया है और परेशान हम और मैं सासां से मुला की कारवही सकता कारवही होना चीह है और नाम जाराम सिदारह में ग्राम पंचाैत को मो के रहने वाला औहां एकर पडोसी ने इकर संग में हमेशा आना जाना लगे रख और जहां तक में जाना थो एकर घर हा एकर डादा जी हुझे IB होई घर में गुजारे है बार बाद में अब एकर पार played आर च्रेड माटि के रही से टूटब कर रहे से होकार बाद में ये विचार में खुद मिश्टरियों में कर घर लमच बनात रहें घंट हईभे प्रह हें अवक्क लग लगें ले से बते हर बाद में जब दबंगई करके अदमी मन कुचा के जिनमें रथ्थू स्यामलाल और मिथला कुंती छोटे लाल परखित बिरबल गवरी संकर यह मन सब दबंगई करके ओकर घरला पुड़ा तोड़ के तहस नास कर दिन हैं यह मन के परिवार मन पूरा बिखर गें हैं रो रो के परिसान होगी सब परिसान है एक दम पूरा दुखी परिवार जैसे लागातरी से अकरव में स्थासंत से निवधन कर रहा हूं कि एकर सक्से सक्त कारवाही होनी चाहिए और विचारा ला न्याय मिलना चाहिए दन्यवाद सासकी जमीन पे मकान बनाया है करके विवाद हुआ है प्रार्थी जो है बंसी दास महंत ये मकान बनाया था उसको जो है कुछ लोगों ने तोड़ पूर कर दिया है प्रार्थी के रिपोर्ट पर थाना डबरा में अपरात करमांग 455 अबलिक 20 धारा 147, 294, 506, 427 IPC का अप विवेचना किया जा रहा है और विवेचना के बाद जो है वैजानी करवा ही किया जाएगा लाला उपाद ध्याई की रिपोर्ट